ब्रोकर चुनने से पहले हम सभी को अपने लेवल से देखना होगा कि हमारे लिए कौन सा ब्रोकर सही है, न कि हम एडवर्टाइजमेंट देखकर ये डिसाइड करें कि जिस कंपनी का एडवर्टाइजमेंट ज़्यादा होता है वो कंपनी हमेशा सही होती है या वो हमेशा हमारे सूटेबल रहती है। डीमेट अकाउंट कहाँ ओपन करें, Groww में या फिर Zerodha में? इस सवाल का जवाब जानने के लिए मैं आप सबके सामने कुछ पॉइंट रखूंगा, जिसे जानने के बाद आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि आपके लिए कौन सा ब्रोकर सही है, वह क्या-क्या इसमें खासियत या डिमेरिट है। Background की बात करें तो Zerodha 2010 में एस्टैब्लिश्ड होकर 10 साल कंप्लीट करने के बावजूद नंबर वन रैंक पे आज भी बरकरार है। Groww 2016 में एस्टैब्लिश्ड हुआ था Mutual Fund investment PlatForm के रूप में और हाल ही में इन्होंने इक्विटी मार्केट में भी कदम रखा है।
Active Clients की बात करें तो इंडिया में नंबर वन Zerodha है, जिसके पास 36 लाख प्लस Active Clients है, जबकि Groww के पास 7.8 लाख कस्टमर्स हैं।
Trading
PlatForm की बात करें तो Zerodha का Kite ट्रेडिंग एप्लीकेशन मोबाइल के लिए ज़्यादा पॉपुलर है और यूज़र फ्रेंडली भी है। ट्रेडिंग वेबसाइट के तौर पे काइट वेब का इस्तेमाल होता है, जबकि कॉइन का इस्तेमाल Mutual Fund इन्वेस्टमेंट के लिए Zerodha में किया जाता है, जबकि Groww में इन्वेस्टमेंट के लिए आप Groww app या वेबसाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं।
Brokerage Zerodha में डिलीवरी के लिए कुछ भी नहीं लगता है, जबकि Groww में बीस रुपया पर ऑर्डर है। इंट्राडे के लिए दोनों ही ब्रोकर में Brokerage बीस रुपया पर ऑर्डर है। Zerodha में अकाउंट ओपन करने के लिए आपको दो सौ रुपये Charges देने पड़ते हैं, Groww में ये फ्री है। अकाउंट मेंटेनेंस के लिए Zerodha में तीन सौ रुपया है, जबकि Groww में फ्री है। डीपी Charges दोनों में बराबर हैं। दोनों ही ब्रोकर डिलीवरी मार्जिन प्रोवाइड नहीं करते हैं, जबकि इंट्राडे मार्जिन Zerodha में ट्वेंटी टाइम्स तक आप यूज कर सकते हैं, Groww में अप टू फोर्टीन टाइम तक Margin Money का यूज कर सकते हैं। Margin Money स्टॉक की क्वालिटी पे अलग-अलग हो सकता है। कुछ ऐसे भी पॉइंट है जो इन दोनों ही ब्रोकर को खास बनाता है, जैसे कि Zerodha इंडिया का नंबर वन ब्रोकर है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट के लिए Zerodha Best Broker है, चूँकि यहाँ पे डिलीवरी ट्रेड एकदम फ्री में आपको मिलता है। मार्केट ऑर्डर, कवर ऑर्डर और आफ्टर मार्केट ऑर्डर सिर्फ आपको Zerodha प्रोवाइड करता है, Groww में ये फैसिलिटी नहीं है। Zerodha ऑथोराइज पार्टनर प्रोग्राम और रेफरल प्रोग्राम भी प्रोवाइड कराता है, जो कि Groww में ये फैसिलिटी नहीं है। रोबो ट्रेडिंग या फिर अल्गो ट्रेडिंग भी आपको सिर्फ Zerodha ही प्रोवाइड कराता है, Groww में ये ट्रेडिंग सिस्टम नहीं है। जीटीटी ऑर्डर सिर्फ आपको Zerodha में ही मिलेगा। इतने बड़े क्लाइंट बेस होने के बावजूद Zerodha में कंप्लेंट की संख्या बहुत ही कम है।
Groww में कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो कि इसे Zerodha से अलग बनाता है, जैसे कि अकाउंट ओपनिंग चार्ज Groww में फ्री है, जो कि Zerodha आपको 200 से 300 रुपया चार्ज करता है अकाउंट ओपनिंग का। एएमसी यानी कि अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज Groww में फ्री है, जो कि Zerodha में ईयरली बेसिस पे 300 रुपया Charges है। इसके अलावा Groww app के थ्रू आप चाहें तो यूएस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं, डिजिटल गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं और फिक्स्ड डिपॉजिट भी कर सकते हैं। Groww app का main focus mutual fund investment पे रहता है। यदि आप Groww के थ्रू Mutual Fund में इन्वेस्ट करते हैं तो डेढ़ परसेंट एक्स्ट्रा रिटर्न आपको मिल सकता है। रेटिंग की बात करें तो Zerodha Groww को हर सेक्टर में बीट करता हुआ साफ देखा जा सकता है, चाहे वो Brokerage Charges के मामले में हो, Trading PlatForm के मामले हो, इन्वेस्टमेंट ऑफरिंग के मामले में हो। कस्टमर सर्विसेज भी Zerodha का Groww के मामले में हैवी है। ब्रोकर दोनों डिस्काउंट ही हैं। Zerodha ज़्यादा एक्सचेंज पे सर्विसेज प्रोवाइड कराता है। Active Clients की बात करें तो Groww से सात गुना ज़्यादा Active Clients है Zerodha के पास। इसमें कोई शक नहीं है कि Zerodha मार्केट का बादशाह है। हो सकता है Groww अगला युवराज हो। तो हो सकता है कि आपके मन में भी सवाल हो, इन दोनों में से बेस्ट कौन सा है। बादशाह के रहते युवराज कभी शासक नहीं हो सकता। वैसे ही Zerodha नंबर वन चॉइस है इंडियन इन्वेस्टर के बीच में, जहां इसे पाँच में से साढ़े चार पॉइंट मिलते हैं, जबकि Groww को पाँच में से तीन पॉइंट ही मिले हैं। दोनों ही ब्रोकर के अकाउंट ओपनिंग का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लिंक पे क्लिक करके अकाउंट ओपन कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।